C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। Kaksha-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय ग्यारह। Beejganit. पृष्ठ दो सौ छियालीस। प्रश्नावली ग्यारह दशमलव एक। एक। तीलियों से प्रतिरूप बनाने के लिए आवश्यक तीलियों की संख्या के लिए नियम ज्ञात कीजिए। नियम लिखने के लिए एक चर का प्रयोग कीजिए। ए। अक्षर टी का टी के रूप में तीलियों से प्रतिरूप। बी। अक्षर जेड का जेड के रूप में तीलियों से प्रतिरूप। सी। अक्षर यू का यू के रूप में तीलियों से प्रतिरूप। डी। अक्षर वी का वी के रूप में तीलियों से प्रतिरूप। ई। अक्षर ई का ई के रूप में तीलियों से प्रतिरूप। एफ। अक्षर एस का एस के रूप में तीलियों से प्रतिरूप। जी। अक्षर ए का ए के रूप में तीलियों से प्रतिरूप। दो। हम अक्षर एल, सी और एफ के प्रतिरूपों के लिए नियमों को पहले से जानते हैं। ऊपर प्रश्न एक में दिए कुछ अक्षरों से वही नियम प्राप्त होता है जो एल द्वारा प्राप्त हुआ था। ये अक्षर कौन-कौन से हैं? ऐसा क्यों होता है? तीन। किसी परेड में कैडेट यानी कैडेट्स मार्च कर रहे हैं। एक पंक्ति में पाँच कैडेट हैं। यदि पंक्तियों की संख्या ज्ञात हो तो कैडेटों की संख्या प्राप्त करने के लिए क्या नियम है? पंक्तियों की संख्या के लिए एन का प्रयोग कीजिए। चार। एक पेटी में पचास आम हैं। आप पेटियों की संख्या के पदों में आमों की कुल संख्या को किस प्रकार लिखेंगे? पेटियों की संख्या के लिए बी का प्रयोग कीजिए। पाँच। शिक्षक प्रत्येक विद्यार्थी को पाँच पेंसिल देता है। विद्यार्थियों की संख्या ज्ञात होने पर क्या आप कुल वांछित पेंसिलों की संख्या बता सकते हैं? विद्यार्थियों की संख्या के लिए एस का प्रयोग कीजिए। छह। एक चिड़िया एक मिनट में एक किलोमीटर उड़ती है। क्या आप चिड़िया द्वारा तय की गई दूरी को मिनटों में उसके उड़ने के समय के पदों में व्यक्त कर सकते हैं? मिनटों में उड़ने के समय के लिए टी का प्रयोग कीजिए। सात। राधा बिंदुओं यानी डॉट्स से एक रंगोली बना रही है। खड़िया के पाउडर की सहायता से बिंदुओं को जोड़कर रेखाओं का एक सुंदर प्रतिरूप बनाना जैसे आकृति ग्यारह दशमलव पाँच में है। उसके पास एक पंक्ति में आठ बिंदु हैं।
आर पंक्तियों की रंगोली में कितने बिंदु होंगे? यदि आठ पंक्तियाँ हों तो कितने बिंदु होंगे? यदि दस पंक्तियाँ हों तो कितने बिंदु होंगे? पृष्ठ दो सौ सैंतालीस। आठ। लीला राधा की छोटी बहन है। लीला राधा से चार वर्ष छोटी है। क्या आप लीला की आयु राधा की आयु के पदों में लिख सकते हैं? राधा की आयु एक्स वर्ष है। नौ। माँ ने लड्डू बनाए हैं। उन्होंने कुछ लड्डू मेहमानों और परिवार के सदस्यों को दिए। फिर भी पाँच लड्डू शेष रह गए हैं। यदि माँ ने एल लड्डू दे दिए हों तो उसने कुल कितने लड्डू बनाए थे? दस। संतरों को बड़ी पेटियों में से छोटी पेटियों में रखा जाना है। जब एक बड़ी पेटी को खाली किया जाता है तो उसके संतरे से दो छोटी पेटियाँ भर जाती हैं और फिर भी दस संतरे शेष रह जाते हैं। यदि एक छोटी पेटी में संतरों की संख्या को x लिया जाए तो बड़ी पेटी में संतरों की संख्या क्या है? ग्यारह। ए। तीलियों से बने हुए वर्गों के नीचे दिए प्रतिरूपों को देखिए। आकृति ग्यारह दशमलव छह। ये वर्ग अलग-अलग नहीं हैं। दो संलग्न वर्गों में एक तीली उभयनिष्ठ है। इस प्रतिरूप को देखिए और वह नियम ज्ञात कीजिए जो वर्गों की संख्या के पदों में आवश्यक तीलियों की संख्या देता है। संकेत, यदि आप अंतिम ऊर्ध्वाधर तीली को हटा दें तो आपको सी का प्रतिरूप प्राप्त हो जाएगा। बी, आकृति ग्यारह दशमलव सात तीलियों से बना त्रिभुजों का एक प्रतिरूप दर्शा रही है। उपरोक्त प्रश्न ग्यारह एक की तरह वह व्यापक नियम ज्ञात कीजिए जो त्रिभुजों की संख्या के पदों में आवश्यक तीलियों की संख्या देता है। ग्यारह दशमलव छह सामान्य नियमों में चरों का प्रयोग। आइए अब देखें कि गणित के कुछ ऐसे Samanya Niyam जिन्हें हम पहले ही पढ़ चुके हैं, किस प्रकार चरों का प्रयोग करते हुए व्यक्त किए जाते हैं। पृष्ठ दो सौ अड़तालीस। ज्यामिति से नियम। हम क्षेत्रमिति यानी मेंसुरेशन के अध्याय में वर्ग के परिमाप और आयत के परिमाप के बारे में पहले ही पढ़ चुके हैं। अब हम आपको उन्हें एक नियम के रूप में लिखने के लिए वापस लिए चलते हैं।
एक, वर्ग का परिमाप। हम जानते हैं कि एक बहुभुज यानी तीन या अधिक रेखाखंडों से बनी बंद आकृति का परिमाप यानी पेरीमीटर उसकी भुजाओं की लंबाइयों का योग होता है। वर्ग में चार भुजाएँ होती हैं और प्रत्येक की लंबाई बराबर होती है। आकृति ग्यारह दशमलव आठ। अतः वर्ग का परिमाप बराबर वर्ग की भुजाओं की लंबाइयों का योग बराबर L जमा L जमा L जमा L बराबर चार गुणा L बराबर चार L। इस प्रकार हम वर्ग के परिमाप का एक नियम प्राप्त कर लेते हैं। चर L का प्रयोग हमें एक ऐसा व्यापक नियम लिखने में समर्थ बनाता है जो संक्षिप्त है और जिसे सरलता से याद रखा जा सकता है। दो, आयत का परिमाप। हम जानते हैं कि एक आयत की चार भुजाएँ होती हैं। उदाहरणार्थ आयत ए बी सी डी की चार भुजाएँ A B, B C, C D और डी ए हैं। आकृति ग्यारह दशमलव नौ। एक आयत की सम्मुख भुजाएँ सदैव बराबर होती हैं, इसलिए आइए आयत ए बी सी डी की भुजाओं ए बी और सी डी की लंबाई को एल से व्यक्त करें और भुजाओं ए डी और बी सी की लंबाई को बी से व्यक्त करें। अतः आयत का परिमाप बराबर ए बी की लंबाई जमा बी सी की लंबाई जमा सी डी की लंबाई जमा ए डी की लंबाई बराबर एल जमा बी जमा एल जमा बी बराबर एल जमा एल जमा बी जमा बी बराबर दो एल जमा दो बी। अतः नियम यह है, आयत का परिमाप बराबर दो एल जमा दो बी, जहाँ एल और बी क्रमशः आयत की लंबाई और चौड़ाई हैं। इसकी चर्चा कीजिए कि एल बराबर बी होने पर क्या होता है। यदि हम आयत के परिमाप को चर पी से व्यक्त करें तो आयत के परिमाप का नियम निम्न हो जाता है, पी बराबर दो एल जमा दो बी। टिप्पणी, यहाँ एल और बी दोनों चर हैं, ये एक दूसरे से स्वतंत्र मान ग्रहण करते हैं, अर्थात एक चर द्वारा ग्रहण किए गए या लिए गए मान पर दूसरे चर द्वारा ग्रहण किया हुआ मान निर्भर नहीं करता। पृष्ठ दो सौ उनचास। ज्यामिति के अपने अध्ययन में आपके सम्मुख अनेक नियम और सूत्र आएँगे जो समतलीय आकृतियों के परिमापों और क्षेत्रफलों तथा त्रिविमीय आकृतियों के पृष्ठीय क्षेत्रफलों और आयतनों से संबंधित होंगे। साथ ही आप एक बहुभुज के अंतःकोणों के योग, एक बहुभुज के विकर्णों की संख्या इत्यादि के सूत्रों को प्राप्त कर सकते हैं।
चरों की अवधारणा जो आपने पढ़ी है, आपको ऐसे सभी व्यापक नियमों और सूत्रों के लिखने में अति उपयोगी सिद्ध होगी। अंक गणित के नियम। तीन, दो संख्याओं के योग की क्रम विनिमेयता। हम जानते हैं कि चार जमा तीन बराबर सात और तीन जमा चार बराबर सात है, अर्थात चार जमा तीन बराबर तीन जमा चार है। जैसा कि हम पूर्ण संख्याओं के अध्याय में देख चुके हैं, किसी भी दो पूर्ण संख्याओं के लिए यह सत्य है। संख्याओं का यह गुण संख्याओं के योग की क्रम विनिमेयता यानी कम्यूटेटिविटी कहलाता है। क्रम विनिमेय का अर्थ है क्रम बदलना। योग में संख्याओं के क्रम को बदलने से उनके योग में कोई परिवर्तन नहीं आता। चरों का प्रयोग हमें इस गुण की व्यापकता को एक संक्षिप्त रूप में व्यक्त करने में समर्थ बनाता है। मान लीजिए ए और बी दो चर हैं जो कोई भी संख्या का मान ले सकते हैं, तब ए जमा बी बराबर बी जमा ए होता है। एक बार जब हम नियम को इस रूप में लिख लेते हैं तो इसमें सभी विशिष्ट स्थितियां सम्मिलित हो जाती हैं। यदि a बराबर चार और b बराबर तीन है तो हमें चार जमा तीन बराबर तीन जमा चार प्राप्त होता है। यदि a बराबर सैंतीस और b बराबर तिहत्तर है तो हमें सैंतीस जमा तिहत्तर बराबर तिहत्तर जमा सैंतीस प्राप्त होता है, इत्यादि। चार, दो संख्याओं के गुणन की क्रम विनिमेयता। हम पूर्ण संख्याओं के अध्याय में पढ़ चुके हैं कि दो संख्याओं के गुणन के लिए जिन दो संख्याओं का गुणा किया जाता है तो उनके क्रम से गुणनफल पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। उदाहरणार्थ चार गुणा तीन बराबर बारह है और तीन गुणा चार बराबर बारह, अतः चार गुणा तीन बराबर तीन गुणा चार है। संख्याओं का यह गुण संख्याओं के गुणन की क्रम विनिमेयता कहलाता है। गुणन में संख्याओं के क्रम को बदलने पर गुणनफल में कोई परिवर्तन नहीं आता है। योग की तरह ही चर a और b का प्रयोग करके हम दो संख्याओं के गुणन की क्रम विनिमेयता को a गुणा b बराबर b गुणा a के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। पृष्ठ 250।
ध्यान दीजिए कि यहाँ ए और बी कोई भी संख्या मान ले सकते हैं। इस व्यापक नियम से सभी विशिष्ट स्थितियाँ जैसे चार गुणा तीन बराबर तीन गुणा चार या सैंतीस गुणा तिहत्तर बराबर तिहत्तर गुणा सैंतीस इत्यादि प्राप्त हो जाती हैं। पाँच, संख्याओं की वितरणता। मान लीजिए हमें सात गुणा अड़तीस परिकल्पित करने को कहा जाता है। स्पष्टतः हमें अड़तीस की गुणन सारणी ज्ञात नहीं है, इसलिए हम निम्न प्रकार से परिकलन करते हैं। सात गुणा अड़तीस बराबर सात गुणा कोष्ठकों में तीस जमा आठ बराबर सात गुणा तीस बराबर सात गुणा आठ बराबर दो सौ दस जमा छप्पन बराबर दो सौ छियासठ। सात, तीस और आठ जैसी सभी तीन संख्याओं के लिए सत्य है। यह गुण संख्याओं के योग पर गुणन की वितरणता यानी distributivity of multiplication over addition of numbers कहलाती है। चरों का प्रयोग करके हम संख्याओं के इस गुण को भी एक व्यापक और संक्षिप्त रूप में लिख सकते हैं। मान लीजिए ए, बी और सी कोई तीन चर हैं और इनमें से प्रत्येक कोई भी संख्या का मान ग्रहण कर सकता है। तब ए गुणा कोष्ठकों में बी जमा सी बराबर ए गुणा बी जमा ए गुणा सी होता है। संख्याओं के गुण अति आकर्षक होते हैं। आप इनमें कुछ का अध्ययन संख्याओं में इसी वर्ष में करेंगे और कुछ का बाद में अपने गणित के अध्ययन के साथ करेंगे। चरों का प्रयोग हमें इन गुणों को एक अति व्यापक और संक्षिप्त रूप में व्यक्त करने में समर्थ बनाता है। संख्याओं का एक अन्य गुण प्रश्नावली ग्यारह दशमलव दो के प्रश्न पाँच में दिया है। संख्याओं के ऐसे ही कुछ और गुणों को ज्ञात कीजिए और उन्हें चरों का प्रयोग करते हुए व्यापक रूप में व्यक्त कीजिए। प्रश्नावली ग्यारह दशमलव दो। एक। एक समबाहु त्रिभुज की भुजा को L से दर्शाया जाता है। इस समबाहु त्रिभुज के परिमाप को L का प्रयोग करते हुए व्यक्त कीजिए। दो। एक समषड्भुज यानी रेगुलर हेक्सागन की एक भुजा को L से व्यक्त किया गया है। आकृति ग्यारह दशमलव एक शून्य। एल का प्रयोग करते हुए इस षड्भुज के परिमाप को व्यक्त कीजिए। संकेत, एक समषड्भुज की सभी छह भुजाएँ बराबर होती हैं और सभी कोण बराबर होते हैं। पृष्ठ दो सौ इक्यावन। तीन।
घन यानी क्यूब एक त्रिविमीय यानी थ्री डायमेंशनल आकृति होती है, जैसा कि आकृति ग्यारह दशमलव एक एक में दिखाया गया है। इसके छह फलक होते हैं और ये सभी सर्वसम यानी आइडेंटिकल वर्ग होते हैं। घन के एक किनारे की लंबाई L से दी जाती है। घन के किनारों की कुल लंबाई के लिए एक सूत्र ज्ञात कीजिए। चार। वृत्त का एक व्यास वह रेखाखंड है जो वृत्त पर स्थित दो बिंदुओं को जोड़ता है और उसके केंद्र से होकर जाता है। संलग्न आकृति ग्यारह दशमलव एक दो में ए बी वृत्त का व्यास है और सी उसका केंद्र है। वृत्त के व्यास यानी डी को उसकी त्रिज्या यानी आर के पदों में व्यक्त कीजिए। पांच। तीन संख्याओं चौदह, सत्ताईस और तेरह के योग पर विचार कीजिए। हम यह योग दो प्रकार से ज्ञात कर सकते हैं। ए, हम पहले चौदह और सत्ताईस को जोड़कर इकतालीस प्राप्त कर सकते हैं और फिर इकतालीस में तेरह जोड़कर कुल योग चौवन प्राप्त कर सकते हैं। या बी, हम पहले सत्ताईस और तेरह को जोड़कर चालीस प्राप्त कर सकते हैं और फिर इसे चौदह में जोड़कर कुल योग चौवन प्राप्त कर सकते हैं। इस प्रकार कोष्ठकों में चौदह जमा सत्ताईस जमा तेरह बराबर चौदह जमा कोष्ठकों में सत्ताईस जमा तेरह हुआ। ऐसा किन्हीं भी तीन संख्याओं के लिए किया जा सकता है। यह गुण संख्याओं के योग का साहचर्य यानी एसोसिएटिव गुण कहलाता है। इस गुण को, जिसे हम पूर्ण संख्याओं के अध्याय में पढ़ चुके हैं, चर ए, बी और सी का प्रयोग करते हुए एक व्यापक रूप में व्यक्त कीजिए। ग्यारह दशमलव सात चरों वाले Vyanjak. याद कीजिए कि अंक गणित में हमें दो गुणा दस जमा तीन, तीन गुणा सौ जमा दो गुणा दस जमा चार इत्यादि जैसे Vyanjak यानी एक्सप्रेशंस प्राप्त हुए थे। ये Vyanjak दो, तीन, चार, दस, सौ इत्यादि जैसी संख्याओं से बनते हैं। ऐसे व्यंजकों को बनाने के लिए चारों संक्रियाओं का योग, व्यवकलन, गुणन और विभाजन का प्रयोग किया जा सकता है। उदाहरणार्थ दो गुणा दस जमा तीन प्राप्त करने के लिए हमने दो और दस का गुणा करके उसके गुणनफल में तीन जोड़ा है।
अन्य अंकगणितीय व्यंजकों के उदाहरण निम्न हैं। तीन जमा कोष्ठकों में चार गुणा पाँच, आठ घटा कोष्ठकों में सात गुणा दो, कोष्ठकों में छह गुणा दो घटा पाँच, सात जमा कोष्ठकों में आठ गुणा दो, कोष्ठकों में माइनस तीन गुणा चार जमा पाँच, चौदह घटा कोष्ठकों में पाँच घटा दो, कोष्ठकों में पाँच गुणा सात घटा कोष्ठकों में तीन गुणा चार, कोष्ठकों में पाँच गुणा सात घटा कोष्ठकों में तीन गुणा चार घटा सात इत्यादि। व्यंजकों को चरों का प्रयोग करके भी प्राप्त किया जा सकता है। वस्तुतः हम चरों वाले व्यंजकों को पहले ही देख चुके हैं। उदाहरणार्थ दो एन, पाँच एम, एक्स जमा दस, एक्स घटा तीन इत्यादि। चरों वाले ये Vyanjak चरों पर योग, व्यवकलन, गुणन और विभाजन की संक्रियाएँ करने के बाद प्राप्त होते हैं। उदाहरणार्थ Vyanjak दो एन चर एन को दो से गुणा करने पर बनता है। Vyanjak x जमा दस चर x में दस जोड़ने पर बनता है इत्यादि। पृष्ठ दो सौ बावन। हम जानते हैं कि चर विभिन्न मान ले सकते हैं, इनका कोई निश्चित मान नहीं होता है, परंतु ये संख्याएँ हैं। इसी कारण संख्याओं की ही तरह इन पर योग, व्यवकलन, गुणन और विभाजन की संक्रियाएँ भी की जा सकती हैं। चरों वाले व्यंजकों के संबंध में एक महत्वपूर्ण बात ध्यान देने योग्य है। एक संख्यात्मक Vyanjak जैसे चार गुणा तीन जमा पाँच का सरलता से मान निकाला जा सकता है। उदाहरणार्थ चार गुणा तीन जमा पाँच बराबर बारह जमा पाँच बराबर सत्रह है। परंतु चार एक्स जमा पाँच जैसे Vyanjak जिसमें एक चर x आ रहा है का मान निकालना संभव नहीं है। यदि चर x का मान दिया हो केवल तभी Vyanjak का मान निकाला जा सकता है। उदाहरणार्थ जब x बराबर तीन है तो चार एक्स जमा पाँच बराबर चार गुणा तीन जमा पाँच बराबर सत्रह है, जो ऊपर पहले भी प्राप्त हुआ था।
नीचे आने वाली कुछ पंक्तियों में हम देखेंगे कि कैसे कुछ Vyanjak बनाए जाते हैं। Vyanjak कैसे बनाया गया? ए वाई जमा पाँच, वाई में पाँच जोड़ने पर। बी टी घटा सात, टी में से सात घटाने पर। सी दस ए, ए को दस से गुणा करने पर। डी एक्स बटा तीन, एक्स को तीन से भाग देने पर। ई माइनस पाँच क्यू, क्यू को माइनस पाँच से गुणा करने पर। एफ तीन एक्स जमा दो, पहले एक्स को तीन से गुणा करके प्राप्त गुणनफल में दो जोड़ने पर। जी दो वाई घटा पाँच, पहले y को दो से गुणा करके प्राप्त गुणनफल में से पाँच घटाने पर। इसी प्रकार के दस अन्य सरल Vyanjak लिखिए और बताइए कि वे किस प्रकार बनाए गए हैं। हमें किसी Vyanjak को उस स्थिति में बनाने में भी समर्थ हो जाना चाहिए जब यह निर्देश दिए हों कि उसे किस प्रकार बनाना है। निम्नलिखित उदाहरण को देखिए। निम्न के लिए Vyanjak दीजिए। ए z में से बारह घटाना, z घटा बारह। बी आर में पच्चीस जोड़ना, आर जमा पच्चीस। सी पी में सोलह से गुणा, सोलह पी। डी वाई को आठ से भाग देना, वाई बटा आठ। ई एम का माइनस नौ से गुणा, माइनस नौ एम। एफ वाई में दस से गुणा और फिर गुणनफल में सात जोड़ना, दस वाई जमा सात। जी एन में दो से गुणा और फिर गुणनफल में से एल घटाना, दो एन घटा एल। पृष्ठ दो सौ तिरपन। सरिता और अमीना ने व्यंजकों का एक खेल खेलने का निर्णय लिया। उन्होंने एक चर x और एक संख्या तीन ली और देखा कि वे कितने Vyanjak बना सकते हैं। इसमें प्रतिबंध यह है कि वे चारों संख्या संक्रियाओं में से केवल एक संक्रिया ही प्रयोग कर सकते हैं और प्रत्येक Vyanjak में x अवश्य होना चाहिए। क्या आप इनकी सहायता कर सकते हैं?
सरिता x जमा तीन सोचती है, फिर अमीना x घटा तीन बनाती है। उससे अगला वह तीन एक्स कहती है, तब सरिता तुरंत x बटा तीन कहती है। दिए हुए प्रतिबंध के अंतर्गत क्या केवल ये चार Vyanjak ही बनाए जा सकते हैं? तीन एक्स जमा पाँच बनाया जा सकता है। क्या तीन एक्स जमा तीन बनाया जा सकता है? अब इसके आगे वे y, तीन और पाँच के संयोजनों की सहायता से Vyanjak बनाने का प्रयत्न करती हैं। प्रतिबंध यह है कि वे योग और व्यवकलन में से एक तथा गुणन और विभाजन में से एक संक्रिया चुन सकते हैं। प्रत्येक Vyanjak में y अवश्य होना चाहिए। जांच कीजिए कि क्या उनके उत्तर जो नीचे दिए गए हैं सही हैं। Y जमा पाँच, y जमा तीन, y घटा पाँच, y घटा तीन, तीन y, पाँच y, y बटा तीन, y बटा पाँच, तीन y जमा पाँच, तीन y घटा पाँच, पाँच y जमा तीन, पाँच y घटा तीन। क्या आप कुछ अन्य Vyanjak बना सकते हैं? क्या y बटा तीन जमा पाँच बनाया जा सकता है? क्या y जमा आठ बनाया जा सकता है? क्या पंद्रह y बनाया जा सकता है? अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.